बीसीसीआई ने श्रेयस अय्यर को दिया ये कैसा इनाम? क्या पूरे कुएँ में ही पड़ी है भाँग? वनडे वर्ल्ड कप में 500 से ज़्यादा रन बनाए, टीम इंडिया को कई बड़े मैच जिताए। सिर्फ़ एक रणजी न खेलने की इतनी बड़ी सजा, आखिर किस आधार पर लिया जा रहा है फैसला? अलग अलग प्लेयर्स के लिए अलग अलग पैमाना, हार्दिक को कैसे मिल गया सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट? बीसीसीआई ने अपनी नई कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट जारी कर दी। इसमें कई युवा चेहरों को पहली बार सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा बनाया गया। लेकिन दो प्लेयर ऐसे हैं जिनको बीसीसीआई ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर कर दिया है। इसमें पहला नाम ईशान किशन और दूसरा नाम श्रेयस अय्यर का है। बीसीसीआई ने इन दोनों प्लेयर को रणजी खेलने का आदेश दिया, लेकिन ये दोनों प्लेयर रणजी नहीं खेले थे। ईशान ने तो रेड बॉल क्रिकेट खेलने से ही मना कर दिया था, लेकिन श्रेयस अय्यर ने फिट न होने की बात कही थी। इसके बाद भी बीसीसीआई ने दोनों प्लेयर को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर कर दिया, जबकि श्रेयस अय्यर ने रणजी सेमीफाइनल खेलने का ऐलान किया था। इसके बाद भी उनको सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर कर दिया गया। इस कार्रवाई के खिलाफ फैंस का गुस्सा देखने को मिल रहा है। टीम इंडिया ने हाल ही में वनडे वर्ल्ड कप खेला है। वर्ल्ड कप से पहले श्रेयस अय्यर चोटिल थे। तीन महीने बाद उनकी मैदान में वापसी हुई। टीम को नंबर चार पर एक बैटर की ज़रूरत थी। कप्तान कोच हो या फिर बीसीसीआई, सबने उनको हाथों हाथ लिया और चोट के बाद श्रेयस बिना कोई रणजी या घरेलू मैच खेले वापस इंडिया में आए और उम्मीदों पर खरे भी उतरे। एक तो नहीं, कई मैच में उनका प्रदर्शन शानदार रहा। नंबर चार पर आने के बावजूद भी उन्होंने 500 से ज़्यादा रन बनाए, लेकिन बीसीसीआई सिर्फ़ एक रणजी न खेलने को प्रतिष्ठा का प्रश्न बना बैठी और तुरंत उनको कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट से बाहर कर दिया गया। इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि ये श्रेयस अय्यर के साथ नाइंसाफी हुई है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में यह भी बताया गया कि श्रेयस अपनी पिछली चोट की वजह से आराम लिए थे, लेकिन बीसीसीआई ने श्रेयस से पूछने की बजाय एनसीए से रिपोर्ट मांगी कि क्या श्रेयस फिट हैं या अनफिट। एनसीए ने बताया कि श्रेयस पूरी तरह फिट है, जबकि श्रेयस ने मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन को बताया था कि वो अनफिट हैं। इसी बात पर बीसीसीआई का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुँच गया कि आखिर किस तरह से उनके हुक्म की नाफरमानी हुई, जबकि बीसीसीआई ने श्रेयस से खुद पूछना मुनासिब नहीं समझा। हालाँकि श्रेयस ने मुंबई के लिए सेमीफाइनल में खेलने के लिए खुद को उपलब्ध करा दिया था, लेकिन बीसीसीआई ने आखिर इस प्लेयर को बाहर कर दिया। अब सवाल यह भी है कि क्या बीसीसीआई के लिए अलग अलग प्लेयर के लिए अलग अलग नियम है? वनडे वर्ल्ड कप से हार्दिक पांड्या चोटिल हैं, मौजूदा समय में वो फिट भी हो चुके हैं, लेकिन बीसीसीआई ने उनको विशेष दर्जा दिया है, वो सीधे आईपीएल खेलेंगे, जबकि अगर श्रेयस अय्यर और ईशान किशन आईपीएल की तैयारी कर लें तो उन पर कार्रवाई हो जाती है। पिछले दिनों चोट के बाद जसप्रीत बुमराह की वापसी हुई थी, लेकिन उन्होंने भी कोई रणजी या घरेलू मैच नहीं खेला, उनको सीधे कप्तान बनाकर वापसी कराई गई। अब सवाल फिर वही उठता है कि क्या बीसीसीआई के नियम प्लेयर के आधार पर बनते हैं? क्या अब जब विराट कोहली की वापसी होगी तो बीसीसीआई उनको पहले रणजी खेलने को कहेगा? रोहित शर्मा ने आखिर रणजी कब खेला था? क्या बीसीसीआई के नए नियम के अनुसार वो भी रणजी खेलेंगे? बता दें कि बीसीसीआई की नई कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट के अनुसार ए प्लस ग्रेड में रोहित शर्मा, विराट कोहली, जसप्रीत बुमराह और रविंद्र जाडेजा को रखा गया है, जबकि ग्रेड ए में रविचंद्रन अश्विन, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, केएल राहुल, शुभमन गिल और हार्दिक पांड्या को जगह मिली है, जबकि ग्रेड बी में सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत, कुलदीप यादव, अक्षर पटेल और यशस्वी जायसवाल हैं।
इसमें यशस्वी का प्रमोशन हुआ है। ग्रेड सी की बात की जाए तो रिंकू सिंह, तिलक वर्मा, ऋतुराज गायकवाड़, शार्दुल ठाकुर, शिवम दुबे, रवि बिश्नोई, जितेश शर्मा, वॉशिंगटन सुंदर, मुकेश कुमार, संजू सैमसन, अर्शदीप सिंह, केएस भरत, प्रसिद्ध कृष्णा, आवेश खान और रजत पाटीदार कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट का हिस्सा है। नियमों के अनुसार अगला मैच खेलते ही ध्रुव जुरेल और सरफराज खान भी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा होंगे।